हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्चित सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब परिवार study material by DS channel. एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से आभार करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम सभी को बता देना चाहते हैं कि इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एनालिसिस, या फिर बात इस प्रकार कह सकते हैं कि कुछ क्वेश्चन जो कि पिछली शिफ्ट में पूछे गए हैं और आपकी आगामी शिफ्टों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से यही कहना चाहते हैं कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट ऑन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और वो भी फ्री में पहुँच सके। वीडियो को पूरा देखिएगा और अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और दूसरे लोगों तक पहुंचाने का प्रयास कीजिए ताकि जिन लोगों का आने वाली शिफ्टों में एग्जाम होना बाकी है उन लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल साबित हो सके। तो चलिए आपका समय खराब ना करते हुए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बात कर लेते हैं हाथी से दोस्तों, तो सीटेट की पिछली शिफ्ट कंडक्ट कराई गई है, उसमें जो है हाथियों से रिलेटेड क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे हैं और पिछली शिफ्ट हुई है जो उसमें भी एक क्वेश्चन देखने को मिला है हाथी से। तो क्वेश्चन इस प्रकार था कि हाथी के बारे में असत्य कथन क्या है, इसको हमें बताना था, ठीक है। अब हाथियों की बात कर लेते हैं दोस्तों, ऑप्शन पढ़िए। हाथियों के समूह में ऑप्शन ए दे रखा है हाथियों के समूह में 20 से 25 हाथी एक साथ रहते हैं। ऑप्शन बी है हाथियों के समूह का नेतृत्व बुजुर्ग हथनी करते हैं। बिल्कुल सही आंसर है कि हाथियों के जो समूह होता है उसका नेतृत्व बुजुर्ग हथनियाँ करते हैं, क्योंकि हाथी जो होते हैं वो कुछ समय पश्चात अपना ग्रुप छोड़ देते हैं, ठीक है। एक छोटा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम पत्तियाँ खा लेता है, ये भी एकदम सही फैक्ट है। तीसरा ऑप्शन है एक तीन महीने के हाथी का वजन 200 किलोग्राम तक होता है, ये भी सही ऑप्शन है। लेकिन हथनियों के झुंड में 20 से 25 हाथी एक साथ रहते हैं, ये गलत आंसर है। आपको याद रखना होगा कि हाथियों का जो ग्रुप होता है उसमें जो है 10 से 12 आपको हाथी देखने को मिल जाएंगे। एक ग्रुप में 10 से या 12 हाथी होते हैं बस, इससे ज़्यादा नहीं होते हैं। तो आपको ये फैक्ट पता होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, घटपर्णी पौधा से आया था। यहाँ पर घटपर्णी पौधा के बारे में हम पहले ही कई बार बात कर चुके हैं कि एक इस प्रकार का होता है घटपर्णी पौधा जो कि सुगंध फेंकता है, जिससे जो कीड़े मकोड़े इसमें आकर्षित होकर इसकी ओर आते हैं और ये उन्हें खा लेता है और पोषक तत्व यानी कि नाइट्रोजन की कमी पूरे करता है, ठीक है। यह भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है और अदर कंट्री की बात कर लें तो यह इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया में भी पाया जाता है, ठीक है। आपको ये फैक्ट पता होना चाहिए। अब ऑप्शन पढ़िए, यहाँ पर घटपर्णी पौधा के बारे में बताना है, यह भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। कीड़े मकोड़े चू चूहों और मेढकों को चालाकी से पचाकर खा जाता है, ठीक है। यह शिकार करने के लिए उच्च तारत्व की ध्वनि निकालता है। ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा क्योंकि हमने पहले बताया कि यह सुगंध का प्रयोग करता है, सुगंध फेंकता है, उससे कीड़े मकोड़े आकर्षित होते हैं। ये कोई उच्च ध्वनि तारत्व की ध्वनि नहीं निकालता। ये ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी रखा है भारत के बाहर या ऑस्ट्रेलिया में इंडोनेशिया में पाया जाता है, ये ऑप्शन भी सही है। तो इसका इसका जो गलत वाला ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लेकिन सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होने वाला है, ठीक है। आपको याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे देश में एक स्थान है जिसे ठंडा रेगिस्तान कहते हैं। यह क्षेत्र ऊंचा, सूखा और समतल है। यह क्षेत्र स्थित है, आपको बताना है, आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन ए पढ़िए पहले, शिलांग जो कि मेघालय की राजधानी शिलांग है, ठीक है। दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल, चाय के लिए फेमस। शिमला हिमाचल प्रदेश एवं ऑप्शन नंबर डी लद्दाख लेह। तो आपको बता दें कि लद्दाख लेह जो हमारे यहाँ का उबड़ खाबड़ एवं ठंडा स्थान है, जिसको जो है ठंडा रेगिस्तान कहा जाता है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, लोकटक झील। मैंने पहले ही बताया था कि लोकटक झील से क्वेश्चन हमें देखने को मिला है, लेकिन अब क्वेश्चन भी मिल गया है कि लोकटक झील झील में जो है कौन सी हिरण पाई जाती है। तो बात कर लेते हैं लोकटक झील की। तो लोकटक झील जो कहाँ है आपको पता होना चाहिए, लोकटक झील जो है मणिपुर में है, ठीक है। अब मन इसकी फेमस बात क्या है, ये उत्तर भारत उत्तर पूरब की जो है सबसे ताज़े पानी की झील है, ठीक है। और दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान जिसको हम बोलते हैं काबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कहाँ है, लोकटक झील के किनारे ही मणिपुर में है। तो आपको ये फैक्ट भी याद रखना है। अब लोकटक झील में पाया क्या पाया जाता है हिरण की बात कर लें तो यहाँ पर जो है संगाई हिरण पाई जाती है, आपको पता होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संगाई हिरण इसमें पाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन है, घास कॉमा हिरण एवं बाघ में से हिरण को मार देने पर कौन सी चीज़ बच जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं घास की। जैसे घास है ये, इसको कौन खाएगा? इसको जो हिरण खाता है, ठीक है। और हिरण को कौन खा लेता है? हिरण को जो है शेर खा लेता है या शाक मांसाहारी जानवर खा लेते हैं, बाघ खा लेता है, ठीक है। तो अब इसमें से हमने हिरण को ही मार दिया है तो इसमें से कौन बचा रह जाएगा? घास बची रह जाएगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक घास। घास इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको ये याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, R T A right to education act 2009 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान कितने वर्षों के बच्चों के लिए किया गया है? ऑप्शन ए पढ़िए, छः से बारह वर्षों के बच्चों के लिए, छः से चौदह के लिए, जन्म से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए एवं बारह से अठारह वर्ष के बच्चों के लिए। तो इसका हम बता दें राइट टू एजुकेशन 2009 के अनुसार जो है शिक्षा का प्रावधान छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर भी आपको याद रखना है। ये कुछ क्वेश्चन थे दोस्तों जो कि पिछली शिफ्टों में पूछे गए हैं और आपकी अगर आपका आने वाली शिफ्टों में एग्जाम होना बाकी तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और दूसरे लोगों तक पहुंचाने का प्रयास कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इस वीडियो के माध्यम से लाभ उठा सकें। और अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। अब अंत में मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एनालिसिस के साथ, ऐसे ही वीडियो के साथ, ऐसे ही अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।